Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं आलू परवल की बहुत ही चटपटी और मसालेदार सब्जी। ये सब्जी रोटी हो या चावल सबके साथ ही बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए देख लेते हैं कि हमें इसे कैसे बनाना है। तो मैंने parwal ki sabji बनाने के लिए 250 ग्राम परवल लिया है, जिसके दोनों तरफ के टॉप को कट करके चाकू से स्क्रैच करके कुछ इस तरह से छीलना है। हमें परवल की बहुत ही पतली लेयर हटानी है, इसलिए हमें इसे स्क्रैच ही करना है और उसके बाद इसे कट कर लेंगे। अगर परवल अंदर से थोड़ा सा भी पका हुआ निकलता है तो उसके बीज को हमें इस तरह से निकाल देना है और उसके बाद इसे कट कर लेना है। मैं यहाँ इसे लंबा कट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इस तरह से बीच से कुछ इस तरह से कट कर सकते हैं, पर मैं इसे लंबा कट कर रही हूँ। और अगर परवल अंदर से बिल्कुल कच्चा निकलता है कुछ इस तरह से, तो हमें इसके बीज को बिल्कुल भी डिस्कार्ड नहीं करना है और बस इसी तरह से हमें सारे परवल को कट कर लेना है। तो परवल हमने सारे कट कर लिए हैं। अब हम इसमें आलू कट करेंगे, क्योंकि यह आलू parwal ki sabji है। तो मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज के आलू लिए हैं, जिनको कुछ इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लिए हैं। आलू परवल हमारा कट के बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे पानी से डाल के अच्छे से इसे वॉश कर लेना है। दो तीन पानी से हमें इसे अच्छे से धो लेना है। उसके बाद इसका पानी निकाल देना है और तब तक इसे किसी छन्नी में रख देना है जब तक इसका पानी अच्छे से निकल ना जाए। तो हम तब तक पानी मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाले के लिए मैंने एक कटोरी में लिया है दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और उसमें पानी डाला है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और उसके बाद मैंने एक प्लेट में लिया है दो टमाटर, एक हरी मिर्च, छः से सात लहसुन की कलियां और एक प्याज। इन सबको कट कर लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में तेल लेंगे और जैसे ही तेल गर्म हो जाए उसमें हम अपना आलू और परवल डाल देंगे जो हमने धो के रख रखा था। और उसके बाद अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। तो फ्लेम यहाँ पर मीडियम टू हाई है और इसे हमें अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई कर लेना है। आलू परवल को फ्राई करने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है, इसलिए आप जब भी आलू परवल बनाइए ज़रूर से ज़रूर इसे फ्राई करिए। तो बस इसे हमें अलटते पलटते हुए फ्राई कर लेना और हमें आलू परवल को तब तक फ्राई करना है जब तक आलू और परवल दोनों में ही एक अच्छा सा गोल्डन कलर ना आ जाए। तो आलू परवल हमारा लगभग करीब से 10 से 15 मिनट में फ्राई होकर अच्छे से तैयार हो गया है। और अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसके बाद हम सब्जी बनाएंगे। तो सब्जी बनाने के लिए तेल अगर आपका ज़्यादा है कढ़ाई में तो निकाल दीजिए, मेरा तेल बिल्कुल सही लग रहा है मुझे। तो बस मैं इसी तेल में डालूँगी आधा टीस्पून जीरा और बिल्कुल चुटकी भर हींग। मेरी हींग बहुत ही स्ट्रॉन्ग है इसलिए मैंने बिल्कुल चुटकी भर डाली, आप चाहें तो थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। और उसके बाद लहसुन को हमने बारीक कट करके रखा था उसे डालेंगे और इसे मिक्स करके तुरंत हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा प्याज।
और प्याज को भी अच्छे से मिक्स करना है और इसके बाद इसमें हम डाल देंगे, हमने जो एक हरी मिर्च ली थी उसे मैंने लंबा काट के लिया है और उसे डाल देंगे और थोड़ा सा अदरक भी मैंने यहाँ पे बारीक काट के डाला है। इन सबको हमें फ्राई कर लेना है, गोल्डन कलर आ जाए, बस हमें इतना ही फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। तो बस हमारा प्याज बिल्कुल पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने मसाला तैयार करके रखा था वो। तो मसाले को डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। और उसके बाद वापस से उसी कटोरी में, मसाले वाली कटोरी में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है और उससे उस पानी को डाल देंगे, इससे हमारा मसाला बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। और इसे बस हम दो मिनट के लिए पकने के लिए देंगे। फ्लेम यहाँ पर बिल्कुल लो है और इसे हम दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। और दो मिनट बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा टमाटर, जो हमने दो टमाटर लिया था उसे मैंने रफली चॉप किया है और उसे अब हम मसाले में ऐड कर देंगे। तो जैसे ही टमाटर गया है तुरंत इसमें जाएगा नमक। नमक बिल्कुल स्वाद के अनुसार डालना है और इसे मिक्स करके थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें और इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। तो मैं यहाँ कवर करके 10 मिनट के लिए इसे पकने के लिए रखूँगी। हमने टमाटर डालते ही तुरंत इसमें नमक डाल दिया है, तो नमक डालते ही हमारा टमाटर गलना शुरू हो जाएगा और बहुत ही जल्दी गल जाएगा। तो 10 मिनट बाद देखिए ये टमाटर बिल्कुल गल चुके हैं। इसे अच्छे से मैश कर दिए कर देंगे पलटे से। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने आलू परवल फ्राई करके रखा था वो डाल देंगे। तो बस आलू परवल को डालेंगे और इसे अच्छे से हम मसाले में मिक्स कर देंगे, इसे जिससे मसाले की कोटिंग अच्छे से हो जाए आलू परवल में। और फ्लेम को हम यहाँ पर हाई कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए पकने देंगे ताकि अच्छे से यह आलू मसाले के साथ ये अच्छे से आलू परवल फ्राई हो जाएं। तो बस सब्जी हमारी लगभग तैयार होने पे आ गई है। अब हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। तो मैंने दूसरे साइड में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था, तो मैं यहाँ पे गर्म पानी डाल रही हूँ। गर्म पानी डालने से सब्जी के टेस्ट और उसके कलर में बिल्कुल भी चेंज नहीं आता है, इसलिए कोशिश करिए जब भी आप सब्जी या दाल बनाएं तो उसमें गर्म पानी ही ऊपर से अगर डाल रहे हैं तो गर्म पानी ही ऐड करें। तो बस पानी डाल दिया है और अब हम इसे ढक के दस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। फ्लेम मैंने यहाँ पे लो कर दिया है और 10 मिनट बाद हम इसे सब कढ़ाई का लिड हटाएंगे और मिक्स करेंगे सब्जी को। और अब देखेंगे कि हमारी सब्जी कितनी पक गई है। तो मैं यहाँ पे एक आलू को चम्मच से कट करके देख रही हूँ, उसके बाद परवल को भी कट करके देखेंगे। तो सब्जी हमारी लगभग पक चुकी है, बस इसे थोड़ा सा और पकाएंगे। पाँच मिनट के लिए वापस से इसे कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट में हमारी सब्जी अच्छे से बनकर तैयार हो जाएगी। तो पाँच मिनट बाद हमारी सब्जी देखेंगे हटा के पैन का लिड, तो सब्जी अच्छे से तैयार है। अब हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ टी स्पून गरम मसाला।
और इसे मिक्स करेंगे अच्छे से। और सब्जी हमारी बन चुकी है, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम सब्जी को सर्व कर लेंगे। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और बस बहुत ही सिंपल और अच्छी तरीके से ये सब्ज़ी बनी है। उम्मीद करती हूँ आपको ये सब्ज़ी ज़रूर पसंद आई होगी। एक बार ज़रूर इस तरीके से बनाकर देखिएगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। एंजॉय।